एक दिसंबर 2020 को यूपी सरकार ने आरटीपीसीआर टेस्ट की कीमत सात सौ रुपये तय कर दिया। जब यूपी सरकार ने कोरोना टेस्ट की कीमत सात सौ रुपये कर दिया तो हमारे पास लगातार लोगों के फ़ोन आने लगे। लोग सिर्फ यही बात कहते थे कि प्राइवेट लैब वाले डकैती डाल रहे हैं। सरकार ने जब कोरोना टेस्ट की कीमत, आरटीपीसीआर टेस्ट की कीमत सात सौ रुपये तय कर दिया है, उसके बावजूद भी ये प्राइवेट लैब वाले दो हज़ार रुपये, ढाई हज़ार रुपये वसूल रहे हैं। हमारी टीम ने इस मामले में पड़ताल शुरू किया। gorakhpur के आईसीएमआर ने जितने प्राइवेट पैथोलॉजी को कोरोना टेस्ट की अनुमति दी है, करीब करीब हर जगह हमारी टीम गई, कई बार गई और हर जगह के हालात लगभग एक जैसे थे। सिर्फ एक पैथोलॉजी को छोड़ दीजिए तो करीब करीब हर जगह कोरोना टेस्ट की कीमत दो हज़ार रुपये वसूली जा रही थी और सब लोग, सभी पैथोलॉजी वाले यह कह रहे थे कि उनके यहाँ आरटीपीसीआर टेस्ट ही होता है। अब हमें भी लगा कि जब आरटीपीसीआर टेस्ट की कीमत यूपी सरकार ने सात सौ रुपये तय कर दिया है और उसके बाद भी ये प्राइवेट पैथोलॉजी वाले दो हज़ार रुपये वसूल रहे हैं, तो ये बेहद निंदनीय है, गलत है। हमने जो है ऑपरेशन लूटो ना के जरिए एक खुलासा किया और gorakhpur के दो जो सबसे बड़े पैथोलॉजी हैं, तिलक पैथोलॉजी और लाइफ डायग्नोस्टिक सेंटर करके है डॉक्टर अमित गोयल का, इन दोनों का स्टिंग ऑपरेशन हम लोगों ने दिखाया। तिलक पैथोलॉजी के संचालक डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव हैं। डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव gorakhpur के प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं और आईएमए gorakhpur इकाई के अध्यक्ष भी हैं। हमने अपने खुलासे में यह आग्रह किया कि तिलक पैथोलॉजी के संचालक डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव को सामने आकर यह बताना चाहिए कि जब यूपी सरकार ने आरटीपीसीआर टेस्ट की कीमत सात सौ रुपये निर्धारित कर दिया है तो उनके यहाँ दो हज़ार रुपये क्यों वसूले जा रहे हैं। हमारी टीम ने डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव से संपर्क किया।
डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव हमसे बातचीत के लिए तैयार हो गए और बेबाकी से हमारे हर सवालों का जवाब डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव ने दिया। हमारा पहला सवाल था कि क्या आपके यहाँ आरटीपीसीआर टेस्ट होता है? डॉक्टर मंगलेश श्रीवास्तव ने तुरंत कहा, हाँ, उनके यहाँ आरटीपीसीआर टेस्ट ही होता है। हमारा अगला सवाल था कि क्या आपके यहाँ आरटीपीसीआर टेस्ट की कीमत दो हज़ार रुपये वसूली जा रही है? उन्होंने तुरंत कहा, हाँ, उनके यहाँ आरटीपीसीआर टेस्ट की कीमत दो हज़ार रुपये वसूली जा रही है। हमने कहा यह गैर कानूनी है। उन्होंने कहा नहीं, यह कानून सम्मत है। उन्होंने कहा हम तो सरकार के आदेशों का ही पालन कर रहे हैं। जो लोग यह समझते हैं कि उनके साथ प्राइवेट पैथोलॉजी वालों ने धोखा कर दिया या धोखा कर रहे हैं, उनको हम लोग यह बताना चाहते हैं कि दरअसल जिस तरह से डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव दावा कर रहे हैं, अगर वह सच है तो ऐसा लगता है कि यूपी में कोरोना टेस्ट के नाम पर कोई बड़ा कांड हो गया है। फिलहाल हमारी पड़ताल लगातार इस मुद्दे पर जारी है और जैसे जैसे हमारे पास सबूत आते जाएंगे, अपडेट, नए नए अपडेट आते जाएंगे, हम देश के सामने, जनता के सामने उस पूरे मामले को रखेंगे। सबसे पहले हम आपको डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव से हमारी टीम ने जो बातचीत किया है उसका संक्षिप्त अंश दिखाते हैं।
कोविड का जहाँ तक टेस्ट का सवाल है, उसमें आप उसको कैटेगराइज कर सकते हैं दो तरह के टेस्ट में, एक एंटीजन टेस्ट और दूसरा है आपका आरटीपीसीआर टेस्ट। ठीक है, अब एंटीजन टेस्ट के लिए जो है पहले कुछ अस्पतालों को परमिशन दी गई थी, पैथोलॉजी को किसी को परमिशन नहीं दी गई थी। कुछ अस्पतालों को फ्री में दिया गया था और उन लोगों ने फ्री में उसकी जांच करी और उसका रिपोर्टिंग करते रहे अपने डिप्टी सीएमओ को या जो, जो भी सीएमओ से जो नामित व्यक्ति था उसको रिपोर्टिंग करते रहे। वो एक पहलू था। अब आते हैं आप आरटीपीसीआर पे। आरटीपीसीआर फिर दो तरह का होता है, एक होता है ओपन आरटीपीसीआर और दूसरा होता है क्लोज आरटीपीसीआर। तो ओपन आरटीपीसीआर का एक अलग मेथडोलॉजी है, उसमें रिएजेंट अलग लगते हैं, और क्लोज आरटीपीसीआर में जो है वो आपके दो तीन मशीनें हैं, उन्हीं से आप करते हैं, पर्टिकुलर किसी एक मशीन से, जैसे ट्रूनेट है, जो आपने देखा होगा कि जियो में उसका स्पेसिफाइड उन्होंने शासन ने भी मेंशन किया हुआ है कि ट्रूनेट या सीबीनेट या जीन एक्सपर्ट, इस तरह की दो तीन मशीनें हैं, उसमें आप करते हैं। इन इनमें कंपेरेटिवली लागत थोड़ी ज़्यादा आती है, जैसे सीबीनेट में और महंगी है, ट्रूनेट से भी ज़्यादा महंगा है। अब मजबूरी ये है कि जिसको जिस तरह का, जैसे आईसीएम, अब इस टेस्ट को करने के लिए सभी को परमिशन ही नहीं है।
इसमें स्पेसिफाइड कैटेगरी में, जैसे gorakhpur में अभी तक के हाल में सारे जितनी भी लैब्स को परमिशन मिली है वो सब क्लोज सिस्टम से, ट्रूनेट से या सीबीनेट से या जिन एक्सपर्ट से ही मिली है। आप ओपन पीसीआर, जैसे मैं अगर चाहूँ आज की डेट में तो मैं ओपन पीसीआर करने का अधिकारी नहीं हूँ, मैं मुझे नहीं करना चाहिए, और इसी क्रम में हम लोग नहीं कर रहे हैं। अभी हमारे यहाँ कल एनएबीएल का ओपन सिस्टम का भी इंस्पेक्शन था, अभी देखिए वो प्रक्रिया चल रही है, दो एक बार कंप्लीट होके वो हमें मिलेगी। अगर परमिशन मिल जाएगा तो हम लोग भी ओपन पीसीआर शुरू कर देंगे। ओपन पीसीआर का फ़ायदा ये है कि उसमें कॉस्ट काफ़ी कम हो जाती है। देखा होगा आपने, जैसे पहले ढाई हज़ार चल रहा था, उससे पहले साढ़े चार हज़ार था, ढाई हज़ार के बाद उन्होंने दो हज़ार किया, दो हज़ार के बाद उन्होंने बीच में सोलह सौ कर दिया, और 1600 में उन्होंने ये 10 सितंबर को ये जियो आया था और उसमें उन्होंने मेंशन किया था कि सारे टेस्ट, चाहे वो ट्रूनेट हो चाहे ओपन पीसीआर हो, तो जो है सबको 1600 चा, चार्ज करना है। उसमें फिर हम लोगों ने उनसे कहा कि साहब 1600 में जब हम लोगों की लागत ही नहीं आ रही है तो हम लोग कर कैसे पाएंगे। तब तेरह तारीख को संज्ञान में उत्तर प्रदेश सरकार ने संज्ञान में लेते हुए उसको रेट को, ट्रूनेट का रेट 2000 कर दिया और ओपन पीसीआर का रेट जो है 1600 ही रखा। वो अगर आपको संदर्भ चाहिएगा तो मैं आपको जियो दे सकता हूं। फिर एक नया जियो पहली दिसंबर को आया, जिसमें उन्होंने कहा कि पीसीआर ओपन वाला ही जो है उसमें कहीं ट्रूनेट का नाम ही नहीं लिया। तो अब मजबूरी ये है कि ट्रूनेट में जब लागत ज़्यादा आ रही है तो कैसे कोई 900 में कर पाएगा। तो किसी भी पैथोलॉजिस्ट को आप दोष नहीं दे सकते हैं, उसका रेट अभी भी, उसके बाद का अगर कोई जियो अगर आपके पास हो तो मुझे संदर्भित करें तो मैं अपने सारे पैथोलॉजिस्ट को भी बोलूंगा कि भाई आप कैसे ले रहे हो इससे ज़्यादा। तो इसलिए हमारी मजबूरी है कि जो लास्ट का तेरह सितंबर का जो जियो है वही हमारे ऊपर जितने क्लोज सिस्टम से जो लोग कर रहे हैं उनके ऊपर लागू होता है।
डॉक्टर मंगलेश कुमार श्रीवास्तव का यह दावा है कि एक दिसंबर को यूपी सरकार की ओर से जो आदेश दिया गया है वह सिर्फ ओपन पीसीआर टेस्ट के लिए है। gorakhpur में जो भी प्राइवेट पैथोलॉजी वाले हैं वह लोग क्लोज पीसीआर टेस्ट करते हैं, इसलिए वो एक दिसंबर वाला आदेश gorakhpur के प्राइवेट पैथोलॉजी वालों पर लागू नहीं होता है। ओपन और क्लोज के चक्कर में आम आदमी परेशान हो गया है। यूपी सरकार के जिम्मेदार अधिकारी या नेता ही अब सामने आकर इस ओपन और क्लोज के रहस्य से पर्दा उठा सकते हैं। फिलहाल इस मामले में आगे जो भी अपडेट होगा उसे लेकर फिर हम आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। नमस्कार।